हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Tanay Tulsaney है। मैं एक हेल्थ केयर टेक्नोलॉजी कंसल्टेंट हूँ, एक वेलनेस कोच हूँ और एक फूड लवर भी हूँ। अपनी ऑलमोस्ट सारी ज़िंदगी ओबीस रहने के बाद मैंने जब जून 2020 में अपनी weight loss journey को की शुरुआत करी, तभी मैंने रियलाइज़ किया कि बस छोटी-छोटी कुछ ऐसी डेली हैबिट्स हैं जिनको चेंज करने से आप अपनी लाइफ को काफ़ी बदल सकते हैं। और आज मैं आपको कुछ ऐसी morning habits के बारे में बताऊंगा जो मैंने खुद इनकलकेट की, जिससे मुझे काफ़ी weight loss में और अपनी लाइफस्टाइल चेंज करने में काफ़ी फ़ायदा मिला। सबसे पहले नींद से उठते ही आप क्या करते हैं? वॉशरूम जाते हैं। एक बहुत ज़रूरी काम है जो बेड से उठते ही मैंने करना शुरू किया। फ्रेश होते ही सबसे पहले मैंने अपना वेट चेक करना शुरू किया। हर रोज़ सुबह उठकर मैं अपना वेट चेक करता हूँ, जिसकी आदत मुझे अब जाकर बनी है नियरली सिक्स मंथ्स के बाद। मुझे रोज़ सुबह उठकर अपना वेट चेक करने में काफ़ी टाइम लगा आदत बनाने में, लेकिन इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे मिले और वो क्या फ़ायदे हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा। पॉइंट नंबर टू, इसके बाद आपको खाली पेट डिटॉक्स वाटर पीना है। सबसे सिंपल डिटॉक्स ड्रिंक या लूक वार्म या गुनगुना पानी लेकर उसमें आप एक हाफ लेमन काट कर स्क्वीज़ कर दें और इसको फिर पी लें। इसके अलावा और भी बहुत सारी डिटॉक्स ड्रिंक्स हैं, आप आसानी से घर पे बना सकते हैं, जैसे कि ज़ीरा, मेथी या अजवाइन वाला पानी। इनको बनाना बहुत ही आसान है और अपनी लास्ट वीडियो में मैंने इसके बारे में डिटेल में बताया है रेसिपीज़ के साथ। उस वीडियो में मैंने पांच ऐसे डिटॉक्स ड्रिंक्स के बारे में बताया है और हर एक बेनिफिट्स के बारे में भी बताया है। इन सब हेल्थ ड्रिंक्स को मैंने खुद भी कंज्यूम किया है और उनका काफ़ी ज़्यादा मुझे लाभ भी मिला है। ये ड्रिंक्स आपकी बॉडी से टॉक्सिन्स रिमूव करने में हेल्प करती हैं, इसीलिए रोज़ पीने से आ, मेरी weight loss journey काफ़ी एक्सेलरेट हुई है। Point number three, meal planning as per weight. जैसे कि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में बताया था कि मैंने एक सर्टिफाइड न्यूट्रिशनिस्ट की हेल्प ली थी आ, अपने डाइट मील्स को प्लान करने के लिए, तो मुझे वो वीकली डाइट प्लान कर कर देते थे जिसे मैं फॉलो करता था। लेकिन हर सुबह जब मैं अपना वेट चेक करता था तो मैं अपनी कैलोरीज उसके अकॉर्डिंग कंज्यूम करता था। यानी कि जब मेरा वेट पिछले दिन से थोड़ा सा बढ़ा हुआ होता था तो मैं उस पर्टिकुलर डे की कैलोरीज अपनी प्लान्ड मील में तकरीबन 200 से 300 कैलोरीज कम कंज्यूम करता था। सो टू बी ऑनेस्ट, मैं आज भी हर सुबह उठकर अपना वेट चेक करता हूँ और अपना दिन उसके हिसाब से प्लान करता हूँ। ये दोनों चीज़ें इन टर्म्स ऑफ मेरे कैलोरी कंजम्पशन एंड वर्कआउट्स हैं। सो मैं इन दोनों चीज़ों को बैलेंस करते हुए ही अपना डे प्लान करता हूँ। पॉइंट नंबर फोर, सीड्स।
अब बात करते हैं कुछ ऐसी सीड्स की जो आपको फैट बर्न करने में काफ़ी हेल्प करेंगे। इनमें से कुछ जिनको मैं खुद कंज्यूम करता हूँ वो हैं pumpkin seeds, flax seeds, chia seeds और सनफ्लावर सीड्स। इनके बारे में मुझे मेरी न्यूट्रिशनिस्ट ने बताया था और इनमें से हर टाइप के सीड्स एक अलग-अलग बेनिफिट्स देते हैं। इनको कंज्यूम करने में भी कई अलग-अलग तरीके हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं इन पर एक फुल वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं इस पर भी कंटेंट प्रिपेयर करूं और आपको आ, हर तरीके के सीड्स जो कंज्यूम करने हैं उसके बारे में एक्सप्लेन कर पाऊँ। पॉइंट नंबर फाइव, इसके बाद आप अपनी मॉर्निंग टी ले सकते हैं। आपने बिल्कुल ठीक सुना, अगर आप weight loss करने की कोशिश कर रहे हैं तब भी आप चाय पी सकते हैं। अगर आपको ग्रीन टी पसंद है तो उससे ज़्यादा अच्छा कुछ है ही नहीं। आ, नहीं तो आप ब्लैक टी ले सकते हैं या आप अपनी रेगुलर चाय भी पी सकते हैं, बट आपको थोड़ा दूध डालने में परहेज़ करना पड़ेगा। आ, मैं रेकमेंड करूंगा कि तकरीबन दो टेबल स्पून्स ही दूध ऐड करें या एक डैश मिल्क ऐड करें। शुगर को कम्प्लीटली अवॉइड करें, आ, क्योंकि कभी-कभी अगर शुगर की क्रेविंग होती है तो शुगर फ्री या नेचुरल शुगर जैसे जैगरी पाउडर यूज़ कर लें या कोकोनट शुगर यूज़ कर लें। पर आ, मैं फिर से यही कहूँगा कि जितना शुगर अवॉइड करेंगे उतना बेटर है। इससे आपको अपनी डाइट में कैलोरीज कट करने में भी हेल्प मिलेगी, पर आपके इसके साथ-साथ ब्लड शुगर के लेवल्स भी कंट्रोल में रहेंगे, जो एक मेन प्रॉब्लम स्टेटमेंट थी मेरी भी। मैं शुरू-शुरू में अपनी चाय में शुगर फ्री कंज्यूम करता था, पर धीरे-धीरे मैंने वो आदत भी छोड़ दी। ट्रस्ट मी, जब आप बिना चीनी के चाय पीते हैं तो उसके एरोमा और उसके फ्लेवर्स से फ्लेवर्स और भी ज़्यादा आप एंजॉय कर पाते हैं, और ये difference over a period of time मैंने भी महसूस किया। Point number six, pre workout meal. दोस्तों, वर्कआउट से पहले भी कुछ खाना बहुत ज़रूरी होता है ताकि आपकी बॉडी में एक्सरसाइज करने के लिए स्टैमिना बनी रहे या एनर्जी बनी रहे। और वर्कआउट से पहले मेरे ट्रेनर ने मुझे ये रेकमेंड किया था कि मैं कुछ ऐसी डाइट कंज्यूम करूं जो प्रोटीन रिच हो। तो इसके लिए आपके पास बहुत सारी ऑप्शंस हैं, जैसे कि एक कटोरी मूंग या चना दाल स्प्राउट्स या प्रोटीन शेक या मल्टीग्रेन ब्रेड टोस्ट पर आप पीनट बटर लगा सकते हैं। ये स्पेसिफिकली मैं काफ़ी बार करता हूँ। इसके अलावा आप ओट मील, जिसको आप नमकीन या मीठा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। अ, मीठे के लिए चीनी की जगह ओट मील में आप फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, अ, जैसे कि बनाना, जो इजीली अवेलेबल भी होता है और ज़्यादा महंगा भी नहीं होता। पॉइंट नंबर सेवन, जब आप अपने दिन की शुरुआत वर्कआउट से करते हैं तो सारा दिन काफ़ी पॉजिटिव और एक्टिव महसूस करते हैं। अगर आप भी मेरी तरह लेट सोने वाले और लेट उठने वाले हैं तो स्टार्टिंग में कुछ दिन आपको ये प्रॉब्लम रहेगी, but trust me it's worth it. सुबह वर्कआउट करने से मुझे weight loss के अलावा और भी बहुत सारे बेनिफिट्स मिले हैं।
जब मैं सुबह वर्कआउट करता हूँ तो पूरा दिन हेल्दी डाइट कंज्यूम करने के लिए मैं काफ़ी मोटिवेटेड फील करता हूँ। अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको ये बता दूँ कि जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारी बॉडी एंडोर्फिन्स रिलीज़ करती है, जिसको फील गुड हार्मोन्स भी कहा जाता है। इसीलिए सुबह सुबह वर्कआउट करता हूँ जब मैं, तो मैंने ये नोटिस किया है कि मैं पूरा दिन आ, मेरा मूड काफ़ी लाइट रहता है और काफ़ी हैप्पी भी रहता है। तो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये सिंपल टिप्स पसंद आ रही हैं तो जल्दी से इनको आजमा कर देखिए। जिस तरह मैंने इनकी हेल्प से weight loss किया और ख़ुद को हेल्दी बनाया, वैसे ही आप इन टिप्स के हेल्प से अपनी वेट ट्रांसफॉर्मेशन जर्नी को भी शुरू कर सकते हैं। अगर आप मेरी डिटॉक्स ड्रिंक्स वाली वीडियो, जिसके बारे में मैंने second morning weight loss habit में बताया, को देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जाने से पहले please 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 like and share this video और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपडेट करूं तो आपको सबसे पहले इसकी नोटिफिकेशन मिले। Thanks for all your love and support on my previous videos. मैं जल्दी आपको एक नई वीडियो के साथ मिलूंगा। uh, तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया, नमस्कार।